हेलो फ्रेंड्स, देखिए Blood Relation का जो बेसिक कॉन्सेप्ट था ये हमने पिछली क्लास में डिस्कस कर लिया था, ठीक है। आज हम उस कॉन्सेप्ट पर रिलेटेड ढेर सारे क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं जो आपके एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे, ठीक है। तो पहले एक बार जो आज इस पार्ट को देख रहे होंगे, इससे पहले जो इसका पार्ट वन था उसको आप एक बार अच्छे से देख लीजिएगा, क्योंकि मैंने बताया था कि Blood Relation के किसी भी क्वेश्चन को आप किस पे बनाओगे, फैमिली ट्री ड्रॉ करके बनाओगे, ठीक है। अब फैमिली ट्री बनती कैसी है, उनके लिए किन किन सिंबल्स का यूज करते हैं, ये सारी चीज़ें पार्ट वन में हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था, ठीक है। चलिए अब आते हैं आज प्रश्नों की श्रृंखला पर, और जितने टाइप के प्रश्न आपके एग्जाम में पूछ सकता है ना, उन सभी टाइप के प्रश्नों को आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले थोड़ा सा बेसिक ले लेंगे, फिर हम लोग आएंगे कोडिंग वाले पर, ठीक है। चलिए चलिए आपका प्रश्न दिया गया है, प्रश्न संख्या पर मत ध्यान दीजिएगा, प्रश्न देखिएगा, ठीक है। आपका प्रश्न दिया गया है कि डी बी का भाई है, तो देखिए डी क्या है, भाई है, किसका भाई है, बी का भाई। तो डी क्या हो गया, भाई हो गया, किसका, बी का भाई है। एम बी का भाई है, अब इसका एक भाई कौन है, एम है, ठीक है। फिर कह रहा है कि के एम का पिता है। अब देखिए जो के है वो पिता है किसका, एम का। तो देखिए क्या कह रहा है कि के पिता है किसका, एम का। तो के पिता हो गया, पिता होगा तो एक पीढ़ी ऊपर होगा, और किसका पिता हो गया, एम का। अब अगर ये इसका पिता होगा तो इसका भी पिता होगा और इसका भी पिता होगा, क्योंकि ये सब एक ही जनरेशन में है, ठीक है। चलिए फिर क्या कह रहा है कि टी के की पत्नी है। अब देखिए जो टी है वो क्या है, पत्नी है किसकी, के की। तो इन सबों की क्या होगी, माता होगी। तो कह रहा है कि बी का टी से क्या संबंध है, बी का टी से क्या संबंध है। अब कभी-कभी आप ये करते हो कि पूरा फिगर तो सही बनाओगे, लेकिन जब लास्ट में क्वेश्चन पूछता है ना तो आप उल्टा रिलेशन बनाने लगते हो, ठीक है। तो देखो इस शब्द का मतलब क्या होता है, बी का टी से क्या संबंध है, इसका कहने का मतलब यह है कि बी कौन है, बी कौन है, किसकी, टी की। बी कौन है टी की, तो आप बताओ बी कौन है टी की, तो आप कहोगे सर इसका जेंडर तो नहीं पता है, अगर ये महिला हुई तो पुत्री हो जाएगी, और अगर ये पुरुष हुआ तो क्या हो जाएगा, पुत्र।
तो अगर ये मेल हुआ तो आपका क्या हो जाएगा, सन, और अगर फीमेल हुई तो डॉटर। तो इस प्रश्न का आंसर, अब यहाँ पर अगर ये दोनों ऑप्शन आपका या में लिखे होते तब तो आपका ये चूज कर लेता पुत्र या पुत्री, लेकिन केवल पुत्र तो नहीं कह सकते यहाँ पर, क्योंकि बी का तो जेंडर ही नहीं पता है, ना ही केवल पुत्री कह सकते हो। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा निर्धारित नहीं कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि जब तक क्वेश्चन की कंडीशन ये क्लियर ना कर दे तब तक हम अपने मन से प्लस या माइनस साइन किसी भी नेम के ऊपर नहीं लगाएंगे, ठीक है। चलिए अब देखिए अगला प्रश्न। आज सारे टाइप के क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेंगे, बिल्कुल सारा जितना भी हम लोगों ने सीखा था ना उन सबको आज को अप्लाई करना है। चलिए देखिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है, ए बी की बहन है। अब देखिए ए क्या है, बहन है, किसकी बहन है, बी की बहन है। फिर कह रहा है कि सी बी की माँ है। अब देखिए सी क्या है, माँ है, किसकी माँ है, बी की माँ है, ठीक है। अब अगर ये इसकी माँ है तो इसकी भी माँ होगी। फिर कह रहा है कि डी सी का पिता है। अब देखिए डी क्या है, डी क्या है, पिता है, किसका पिता है, सी का पिता है। फिर कह रहा है ई डी की माँ है। अब देखिए जो ई है वो माँ है किसकी, डी की। अब देखिए जो ई है वो क्या है, माँ है किसकी, डी की। तो आपका पूछ रहा है कि ए डी से ए, ए का डी से क्या संबंध है, मतलब ए कौन है किसका, डी का। तो ये देखिए ये इसकी पुत्री है और ये पुत्री का क्या है, पुत, पुत्री की क्या है, पुत्री है। तो ये इसकी क्या हो जाएगी, नातिन हो जाएगी। तो आपका option number four is the right answer, ठीक है। सी इसकी माता हो गई और ये माता जी के पिताजी हो गए तो ये इसके नाना हो गए, और जब ये इसके नाना हो गए तो ये इसकी क्या होगी, नातिन होगी। क्योंकि आपसे पूछ रहा है कि ए का डी से क्या संबंध है, मतलब ए कौन है किसका, डी का। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। ए माता है डी की। चलिए फटाफट देखिए, किसी भी प्रश्न का फैमिली ट्री जरूर बना लीजिएगा तभी आप आंसर देने की कोशिश करिएगा। कह रहा है ए माता है डी की। अब देखिए ए क्या है, ए क्या है, माता है, ठीक है। तो देखिए ए क्या हो गई, माता हो गई, किसकी माता है, डी की माता, ठीक है। बी बेटी नहीं है सी की। अब कह रहा है कि बी क्या है, बेटी नहीं है किसकी, सी की। तो इस चीज को अपने माइंड में रखिएगा, बी बेटी नहीं है सी का, सी पिता है डी का। अब देखिए सी क्या है, पिता है किसका। आप देखिए यहां पे कह रहा था कि ए माता है डी की, ए माता है डी की और सी पिता है डी का। अब देखिए सी क्या है, पिता है किसका, डी का। तो भाई ये दोनों क्या हो जाएंगे, हस्बैंड वाइफ हो जाएंगे, ठीक है। अब क्योंकि ये इसकी माती है, ये इसका पिता है, तो यहाँ पे प्लस साइन लगा दीजिए, ठीक है। फिर कह रहा है बी बेटी नहीं है सी की, तो अभी तो इस चीज को छोड़। फिर कह रहा है कि सी पिता है डी का। फिर कह रहा है डी की बहन है बी। अब कह रहा है डी की बहन है क्या, बी, ठीक है, ये इसकी बहन है, तो अगर ये इसकी बहन है तो इन दोनों की क्या होगी? पुत्री होगी, ठीक है। अब क्या कह रहा है, तो ए का बी से कैसे संबंधित है, ए का बी से संबंध बताना है, तो ए क्या है? माता है किसकी? बी की। Option number A is the right answer, ठीक है। यहाँ पर ए क्या हो जाएगी? माता हो जाएगी किसकी? बी की। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। पी और क्यू भाई हैं। अब देखिए पी और क्यू क्या हो गए? भाई हो गए। चलिए आर और एस क्या है? बहनें हैं। अब देखिए आर और एस क्या हो गए? बहनें हो गए, ठीक है। फिर कह रहा है कि पी का पुत्र एस का भाई है। अब कह रहा है कि जो पी का पुत्र है ना वो एस का क्या है? भाई है। अब देखिए पी का कोई पुत्र है और वो भाई है किसका? एस का भाई है, ठीक है। अब एस यहाँ पर हो जाएगा और जब एस यहाँ पर आएगा तो आर भी यहाँ पर आ जाएगा। फिर इन दोनों का भी इससे क्या हो जाएगा? सेम रिलेशन हो जाएगा। ये इसके पिता होंगे तो इसके पिता होंगे, ठीक है। चलिए तो पी का पुत्र एस का भाई है, ठीक है। फिर कह रहा है क्यू का आर से क्या संबंध है? क्यू का आर से क्या संबंध है? तो भाई ये इसके पिताजी हैं और ये पिताजी के क्या है? भाई हैं, तो चाचा हो जाएंगे, ठीक है। Option number A is the right answer, ठीक है। क्यू का आर से क्या संबंध है? चाचा का संबंध है, मतलब क्यू कौन है किसका? आर का। चलिए देखिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है। अगला प्रश्न कह रहा है ए बी की बहन है। ए क्या है? बहन है। किसकी बहन है? बी की बहन है, ठीक है। फिर कह रहा है कि सी बी की माँ है। अब देखिए सी क्या है? सी क्या है? माँ है। किसकी माँ है? सॉरी माँ है तो फीमेल होगी ना बच्चों, ठीक है। तो इसको मिटा लेते हैं। सी क्या है? माँ है। सी माँ है किसकी? बी की, ठीक है। सी बी की माँ है। फिर कह रहा है कि डी सी का पिता है। अब डी क्या है? पिता है। किसका? सी का। ई डी की माँ है। अब इसकी एक माँ है कौन? ई। ई डी की माँ है। तो ए का डी से क्या संबंध है? ठीक है, ए का डी से क्या संबंध है? तो शायद ये इसकी बेटी हो गई, बेटी का बेटी, तो ये शायद प्रश्न आ चुका है, नातिन का संबंध। इससे पहले भी शायद प्रश्न ये आया था। चलिए अगला प्रश्न देते हैं। देखिए क्या कह रहा है, ए बी का भाई है। चलिए क्या कह रहा है, ए क्या है? भाई है। किसका भाई है? बी का भाई है। फिर कह रहा है कि सी ए की माता है। सी क्या है? माता है। किसकी? ए की। डी सी का पिता है। डी क्या है? पिता है। किसका? सी का। ये इसका क्या हो जाएगा? हस्बैंड हो जाएगा और ये इसका पिता हो गया। फिर कह रहा है कि और एफ ए का पुत्र है। एफ क्या है?
पुत्र है, किसका? ए का। ए एफ के बच्चे से किस प्रकार संबंधित है? फिर कह रहा है एफ ए का पुत्र है, एफ ए का पुत्र है, तो कह रहा है कि ए एफ के बच्चे से किस प्रकार संबंधित है। अब अगर एफ का कोई बच्चा हो तो ए किस प्रकार संबंधित होगा, तो उनका दादा हो जाएगा। Option number three is the right answer. A F के बच्चे से किस प्रकार संबंधित है, ठीक है, तो ए एफ के बच्चे का क्या हो जाएगा? दादा हो जाएगा। कह रहा मतलब प्रश्न का कि अगर इसका कोई बच्चा हो तो उससे ए किस प्रकार संबंधित है, तो ए उसका क्या हो जाएगा? दादा हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। कह रहा है कि ए डी का भाई है। चलिए अब इसका कैसे बनेगा, तो ए क्या है? ए क्या है? भाई है। किसका भाई है? डी का भाई है। फिर कह रहा है कि डी बी का पिता है। अब डी क्या है? पिता है। किसका पिता है? बी का पिता है। फिर कह रहा है बी और सी बहनें हैं। बी और सी क्या है? दोनों बहनें हैं। तो अगर ये इसका पिता होगा तो इसका भी पिता हो जाएगा। फिर कह रहा है कि सी का ए से क्या संबंध है, ठीक है, कह रहा है कि सी का मतलब ये सी कौन है, किसकी? ए की। तो भाई ये इसके पिताजी है, पिताजी का भाई कौन हो जाता है? चाचा हो जाता है। तो भाई जब ये इसके चाचा हैं तो ये इसकी क्या हो जाएगी? भतीजी हो जाएगी। फीमेल है ना, तो क्या हो जाएगी? भतीजी। अगर ये मेल होता तो क्या हो जाता? भतीजा। अब भतीजी किसके लिए होता है? नींस के लिए। और भतीजा किसके लिए होता है? नेफ्यू के लिए। अब देखिए आपके ऑप्शन में क्या दिया हुआ है, तो यहाँ पर हो जाएगी भतीजी, इसको कहते हैं N I E C E, niece. ठीक है, कहीं भी कभी ऑप्शन में ऐसे लिख देता है तो कंफ्यूज मत हो जाएगा, इसका मतलब क्या है? भतीजी है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि ए बी की माँ है। ठीक है, चलिए ए क्या है? ए क्या है? माँ है। किसकी माँ है? बी की माँ है। सी ए का पुत्र है। सी क्या है? पुत्र है। किसका पुत्र है? ए का पुत्र है। तो इन दोनों में रिलेशन होगा, या तो बहन भाई का होगा या तो भाई भाई का होगा। ठीक है, फिर क्या कह रहा है कि डी ई का भाई है। अब देखिए जो डी है, डी है वो क्या है? भाई है। किसका भाई है? ई का भाई है। ई बी की पुत्री है। ई क्या है? पुत्री है। किसकी? बी की। ठीक है, अब इसका एक भाई था कौन? डी का। ये चीज ला के यहाँ रख दीजिए। ठीक है, तो ये जो संबंध इसका इससे होगा वही संबंध इसका इससे होगा। तो कह रहा है कि ई की दादी या नानी कौन है? तो भाई ये इसके माता या पिता होंगे, तो ई की दादी या नानी कौन होगी? ए ही तो होगी। इस प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। भाई इसका जेंडर नहीं पता है, अगर ये मेल हुए तो इनकी माता जी इसके लिए दादी हो जाएंगी। अगर ये फीमेल हो गई तो इनकी माता जी इनके लिए क्या हो जाएंगी, नानी हो जाएंगी। भाई ये तो फीमेल है तो या तो ये दादी होंगी या तो नानी होंगी, ठीक है। अब पिताजी हुए तो दा, दा, दादी हो जाएंगी, अगर माताजी हुई तो नानी हो जाएंगी, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि आप अपने मन से कभी प्लस या माइनस साइन मत रख दीजिएगा कि कुछ नहीं बचा तो लाओ प्लस लगा देते हैं, कुछ नहीं बचा तो लाओ माइनस लगा देते हैं, ठीक है। क्वेश्चन की कंडीशन को पढ़िएगा और फिर उसके हिसाब से फैमिली ट्री बनाइएगा। फैमिली ट्री कैसे बनाते हैं, उनके लिए किन किन संकेतों और चिन्हों का यूज करते हैं, ये मैं आपको पहली क्लास में डिटेल में बता चुका हूं। और मैं आपसे बार बार रिक्वेस्ट करता हूं कि ये जो तरीका है क्वेश्चन को ड्रॉ करने का, हो सकता है कि आपको अभी टफ लगे। क्यों? क्योंकि आप जिस भी मेथड से क्वेश्चन को सॉल्व करते हुए आ रहे होंगे Blood Relation का, ठीक है, उस मेथड के साथ आप कंफर्टेबल हैं तो वो आपको आसान लग रहा होगा। लेकिन अगर आप इसके अलावा कोई भी मेथड फॉलो करोगे तो वो कहीं ना कहीं इसके मुकाबले ज़्यादा टाइम लेगा। मैं आपको गारंटी के साथ ये बात कह सकता हूं। और आपको एग्जाम में एक एक सेकंड बचाना है, क्योंकि एक एक सेकंड मिलकर मिनट की मिनट की कमी को पूरा कर देता है और एक एक मिनट आपके लिए एग्जाम में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो ठीक है, तो जो भी इससे पहले आप जिस भी मेथड से सॉल्व करते आए हों उस मेथड को थोड़ा सा भूलने की कोशिश करिएगा और क्वेश्चन को इस तरीके से बनाने की कोशिश करिएगा। प्लस या माइनस साइन कैसे लगाते हैं, ये सब चीज़ें हमने पहली क्लास में डिस्कस कर लिया है कि प्लस किसके लिए यूज होता है, माइनस किसके लिए यूज होता है, एक क्षैतिज लाइन किसके लिए यूज होगी, एक लंबवत लाइन किसके लिए यूज होगी, ये सारी चीजें हमने लास्ट क्लास में डिस्कस कर लिया है। चलिए अब आगे चलते हैं। क्या कह रहा है, ए बी का पति है। चलो ए को बनाते हैं बी का पति, ठीक है। ए क्या है, पति है। पति है तो क्या होगा, मेल होगा। किसका पति है, बी का पति है, तो बी इसकी क्या हो जाएगी, पत्नी हो जाएगी। और हस्बैंड और वाइफ के जोड़े को किससे शो करते हैं, इक्वल से शो करते हैं, ठीक है। ये जेड दिख रहा होगा तो इसको हम, ठीक है। अब देखिए क्या कह रहा है कि ए बी का पति है, तो ए क्या हो गया, पति हो गया। किसका पति हो गया, बी का पति हो गया, ठीक है। चलिए फिर कह रहा है कि सी बी का भाई है। अब देखिए, अच्छा ये इसका पति है तो ये इसकी क्या होगी, पत्नी हो जाएगी। तो यहां से तो क्लियर हो गया भाई, अगर कोई किसी का पति होता है तो वो उसकी क्या होती है, पत्नी तो होती है, ठीक है, क्योंकि मेल मेल थोड़ी ना शादी कर लेते हैं, ठीक है, फीमेल और मेल ही की शादी होगी, ठीक है। चलो फिर कह रहा है कि सी बी का भाई है। अब इसका एक भाई है कौन, सी, ठीक है। फिर कह रहा है कि डी बी का पिता है। अब देखो जो डी है वो क्या है, पिता है, किसका, बी का। तो अगर इसका पिता है तो इसका भी पिता होगा, ठीक है। अब देखिए ये इसका पिता है तो इसका भी पिता होगा, इसका भी क्या होगा, पिता नहीं होगा, क्या हो जाएगा, फादर इन लॉ हो जाएगा, ठीक है, जिसको कहते हैं ससुर, जिससे शादी हुई हो, ठीक है। देखिए मैंने बताया था आपको कि जब भी कोई पर्सन है तो जिससे शादी हुई होती है उसका पिता उसके लिए फादर इन लॉ, उसका भाई उसके लिए ब्रदर इन लॉ, उसकी सिस्टर उसके लिए सिस्टर इन लॉ। अब देखिए ए की शादी बी से हुई है तो बी का जो पिता है उसके लिए फादर इन लॉ हो जाएगा, बी की जो सिस्टर है इसके लिए सिस्टर इन लॉ हो जाएगा, बी का कोई भाई होता तो इसके लिए ब्रदर इन लॉ हो जाता। इसी प्रकार बी की शादी किससे हुई है, ए से हुई है। अगर ए का कोई पिता होता तो ये इसके लिए फादर इन लॉ हो जाता, अगर ए का कोई भाई होता तो इसके लिए वो ब्रदर इन लॉ हो जाता, और ए की कोई सिस्टर होती तो इसके लिए सिस्टर इन लॉ हो जाती, ठीक है। चलिए फिर कह रहा है कि ई बी, ई बी का बेटा है। अब देखिए ई क्या है, बेटा है, किसका, बी का। अब अगर इसका बेटा होगा तो इसका भी बेटा होगा। फिर कह रहा है कि एफ ए की बेटी है। अब देखिए एफ क्या है, एफ क्या है, बेटी है, किसकी, ए की। तो ये दोनों क्या हो जाएंगे, पुत्र पुत्री हो जाएंगे। फिर कह रहा है कि एफ और डी के बीच क्या संबंध है, ठीक है। अब कह रहा है कि एफ और डी के बीच क्या संबंध है, तो देखो ये इसकी क्या है, माता है, और ये माता के क्या है, पुत्र है। तो बताओ एफ और डी के बीच में क्या संबंध हो जाएगा, दादा और पोती का। ऑप्शन नंबर फोर क्लियर है ना। चलिए नेक्स्ट प्रश्न चलते हैं। ए सी का पिता, ठीक है, चलो बना लेते हैं। ए क्या है, पिता है, किसका पिता है, सी का पिता है। और डी बी का पुत्र है, और जो डी है वो पुत्र है किसका, बी का। तो डी क्या है, पुत्र है, किसका, बी का। एक चीज का और ध्यान रखिएगा कि जब भी आप प्रश्न को सॉल्व करना शुरू करिए तो ये नहीं कि पहले एक बार पूरी कहानी पढ़िएगा फिर आप एक बार बनाना शुरू करिएगा। क्वेश्चन पढ़ते जाइए और जो कह रहा है उसको अपने रफ सीट पर ड्रॉ करते जाइए, ठीक है। अगर आपकी ऑनलाइन एग्जाम हो रहा है तो कंप्यूटर स्क्रीन पर क्वेश्चन को पढ़ते जाइए और साथ में साथ उसको रफ सीट पर अपने ड्रॉ करते जाइए। ये नहीं कि एक बार पूरी कहानी पढ़ेंगे फिर उसके बाद फिर दोबारा पढ़ के तब ड्रॉ करना शुरू करेंगे। पढ़ते जाइए, ड्रॉ करते जाइए, जो चीज़ इसमें रखने लायक हो उसको रखिए और जो चीज़ ना रखने लायक हो उसको साइड में अपने रफ सीट पे ही इंडिकेट कर दीजिए, ठीक है। जैसे आपको कह रहा था कि ए क्या है, पिता है किसका, सी का, और डी बी का पुत्र है, तो यहां ना डी मिला हुआ था ना बी मिला हुआ था, तो हमने इसको साइड में ड्रॉ कर दिया, ठीक है। अब ये नहीं कि इसको आप नहीं मिला तो छोड़ दीजिए दिमाग में, ठीक है, आप इसको साइड में ड्रॉ करिए, ठीक है। फिर बाद में जब क्वेश्चन पूरा कंप्लीट हो जाएगा तो अगर नहीं दोनों का रिलेशन होगा तो फिर बाइंड अप करने की कोशिश करिएगा, मिलाने की कोशिश करिएगा, ठीक है। चलिए अब कह रहा है कि ई ए का भाई है। अब देखिए क्या है, जो ई है वो भाई है किसका, ए का भाई है, ठीक है। फिर कह रहा है कि सी डी की बहन है। अब देखिए जो सी है वो क्या है, बहन है, किसकी, डी की बहन है, ठीक है। अब देखिए अब इन दोनों को आपस में मिला सकते हो, क्योंकि जब सी का डी से रिलेशन हो गया तो देखिए अब क्या था, डी क्या था, पुत्र था, किसका, बी का। डी क्या है, पुत्र है, किसका, बी का। अब देखिए डी बी का पुत्र है, सी ए की पुत्री है, ये दोनों सिस्टर सिस्टर हो गए, तो ये दोनों क्या हो जाएंगे, हस्बैंड वाइफ हो जाएंगे। ये मेल है तो ये फिर क्या हो जाएगा, फीमेल हो जाएगा, ठीक है। तो क्या रहा है कि बी का ई से क्या रिश्ता है, बी कौन है, किसकी, ई की। अब बताओ ये जो बी है वो कौन है, किसकी, ई की। तो देखो ये इसका भाई है, ये इसका भाई है ना, और भाई की क्या है, ये वाइफ है। तो भाई की वाइफ तो हिंदी में क्या कहलाती है, भाभी कहलाती है। और इंग्लिश में अगर बात करें तो मैंने कहा, मैंने बताया था कि जिससे शादी हुई होती है उसका जो भाई और बहन होंगे वो उसके लिए क्या हो जाएंगे, सिस्टर इन लॉ हो जाएंगे, ठीक है। तो उस तरह भाभी और उस तरह sister in law, sister in law. Option number two is the right answer. Clear है ना। चलिए बिल्कुल फैमिली ट्री आराम से बनाना है, कोई जल्दीबाजी नहीं करना है। Then after अपने क्वेश्चन को फटाफट क्या करना है, सॉल्व करना है। चलिए अब देखिए थोड़ा सा क्वेश्चन का लेवल हल्का सा बढ़ा। क्या कह रहा है, ए बी सी जे और के, A B C I J और के, ठीक है। टोटल कितने पर्सन हो गए, छह पर्सन है, ठीक है। फिर कह रहा है कि जे आई का पुत्र है। अब देखो बच्चों क्या कह रहा है, जे क्या है, पुत्र है, पुत्र है तो क्या होगा, मेल होगा। किसका पुत्र है, आई का पुत्र है, तो आई से एक पीढ़ी क्या होगा, नीचे होगा, ठीक है। फिर कह रहा है कि जो जे की माता नहीं है। अब यहां पर जो आ गया, तो मैंने बताया था कि प्रश्न में जो भी सबसे पहले आएगा वो हो जाएगा फर्स्ट पर्सन, और उसके बाद जो आएगा वो हो जाएगा क्या, सेकंड पर्सन। अब अगर ये दोनों सेंटेंस जो या जिसका से जुड़े होंगे तो उसके बाद जो कुछ भी लिखा होगा वो किसके लिए होगा, सेकंड पर्सन के लिए होता। और अगर यहां पर और आता, लेकिन आता, जबकि आता या कुछ भी ना भी आता, तो उसके बाद की कहानी जो भी होती वो किसके लिए हो जाती, फर्स्ट पर्सन के लिए हो जाती, ठीक है। तो देखिए जो जे की माता नहीं है, जो का मतलब किसके बारे में कह रहा है, आई की, आई के बारे में कह रहा है कि आई क्या है, जे की माता नहीं है। अब देखिए ये इसका पुत्र है, ये इसकी माता नहीं है, तो फिर तो एक रिलेशन तो जरूरी होगा ना, तो फिर ये इसका क्या हो जाएगा, पिता हो जाएगा। क्लियर हुआ, ठीक है। चलिए फिर कह रहा है कि बी आई का भाई है। अब देखिए बी क्या है, भाई है, किसका भाई है, आई का, तो भाई है तो मेल होगा, और आई का भाई है तो दोनों सेम ही पीढ़ी में होंगे।
फिर कह रहा है कि के और आई क्या है, मैरिड कपल है। के और आई क्या है, विवाहित जोड़े हैं। अब भाई आई की शादी किससे होगी, भाई आई तो खुद एक पुरुष है ना, तो आई की जिससे शादी होगी वो क्या होगी, महिला तो होगी, ठीक है। अब देखिए अगर ये इसका पुत्र है तो इसका भी पुत्र होगा, क्योंकि दोनों क्या है, मैरिड कपल है, हस्बैंड वाइफ है, पति पत्नी है। फिर कह रहा है कि सी के की पुत्री है। अब देखिए जो सी है, जो सी है वो क्या है, पुत्री है। किसकी पुत्री है, के की पुत्री है, ठीक है। अब देखिए ये इसकी पुत्री हो गई, ये इसका पुत्र हो गया, तो ये दोनों क्या हो जाएंगे, भाई बहन हो जाएंगे, ठीक है। फिर कह रहा है कि बी आई का, चलिए ये हो गया सी के की पुत्री है, जो ए की बहन है। अब यहां पर जो आ गया तो बताइए इस लाइन में फर्स्ट पर्सन कौन था, सी, सेकंड पर्सन कौन था, के। तो जो के बाद की जो कहानी होती है वो किसके लिए होती है, सेकंड पर्सन के लिए होती है। तो जो के बाद की जो कहानी होगी वो किसके लिए होगी, के के लिए होगी। के के बारे में कह रहा है कि जो, सॉरी, जो के की बहन है, सी के की पुत्री है, सॉरी यहां तो माइनस लगाना था ना, ये गलती हो गया, ठीक है। देखो यहाँ पे के हो जाएगा, भाई ये मेल है तो इसकी फीमेल से शादी होगी ना, उल्टा करा दिया आप लोगों ने, मेल मेल की शादी करा दिया, अनर्थ हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए के क्या, भाई ये मेल था तो इसकी जिससे शादी, भाई दोनों मैरिड कपल थे, के और आई विवाहित जोड़े थे, तो ये क्या था, ये आपका पुरुष था, तो ये पुरुष था तो ये क्या हो जाएगी, महिला हो जाएगी, ठीक है। फिर देखिए सी के की क्या है, पुत्री है, सी क्या हो गई, के की क्या हो गई, पुत्री हो गई, तो इसका क्या हो जाएगा, बहन हो जाएगी। फिर कह रहा है कि जो, तो जो मैंने बताया था वो किसके लिए होता है, सेकंड पर्सन के लिए, मतलब ए के बारे में एक चीज और कह रहा है कि जो ए की बहन है, जो का मतलब कौन, के, के के बारे में कह रहा है कि के क्या है, बहन है, किसकी, ए की। लेकिन ए के बारे में अभी कुछ यहां से नहीं क्लियर हो रहा है, तो हम ए के ऊपर प्लस या माइनस साइन अपने मन से नहीं लगाने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि बहन की भी बहन होती है और भाई की भी क्या होती है, बहन हो सकती है। चलिए अब देखिए पहला प्रश्न इसके आधार पर क्या कहते हैं, इस चीज को दिमाग में रखिएगा क्योंकि प्रश्न अभी इस पर आधारित तीन है। पहला प्रश्न कह रहा है कि जे का सी से क्या संबंध है, ठीक है, जे का सी से क्या संबंध है, मतलब ये जे कौन है, किसकी, सी की, कौन है किसका, सी का, तो जे कौन है, भाई है, दिख रहा है साफ साफ कि जे क्या है, भाई है, किसका, सी का, ठीक है। अब इस चीज को दिमाग में रखना है और अगले प्रश्न पर आना है, ठीक है। चलो अब इस पर आधारित तीन प्रश्न है, बाकी दो प्रश्नों के आंसर आप इसी के आधार पर दे दीजिएगा, ये आपका फिगर बना हुआ है, ठीक है। एक प्रश्न ये है, परिवार में कितने महिला सदस्य थे, तो देखो परिवार में कितने महिला सदस्य थे, इस प्रश्न का आंसर जब आप देने चलोगे तो देखो कि आपको ए का तो जेंडर ही नहीं पता चल रहा था कि ए पुरुष है या महिला है। तो जब तक आपको ए का जेंडर नहीं पता चल पाएगा तब तक आप ये क्लियर नहीं बता सकते कि परिवार में कितनी महिलाएं हैं या कितने पुरुष हैं। भाई अगर मैं किसी के परिवार के बारे में आपसे पूछ रहा हूं तो आप कहोगे सर पहले बता तो दो कि इसके परिवार में कौन-कौन है, तब तो मैं आपको बता पाऊंगा कि परिवार में कितने महिला है या पुरुष है। अब पूरे प्रश्न में एग्जामिनर आपको बता ही नहीं रहा है कि ए का जेंडर क्या है, तो जब तक आपको ये ना पता चल जाए कि ए का जेंडर क्या है तब तक आप ये क्लियर नहीं बता सकते हो कि ए पुरुष है या महिला है। तो इस प्रश्न का आंसर होगा निर्धारित नहीं कर सकते हैं। क्लियर है? चलिए अगला कह रहा था कि सी के कितने बच्चे हैं। ठीक है, चलिए अब ये दूसरा प्रश्न आ गया, इसको भी उसी तरीके से ड्रॉ करना शुरू करते हैं। चलिए आइए, क्या कह रहा है, ए एफ की बहू है। अब देखिए ए क्या है, बहू है। ए क्या है, बहू है। बहू है तो क्या होगी, फीमेल होगी। किसकी बहू है, एफ की बहू है। अब ए किन शर्तों पे एफ की बहू बनेगी? भाई ए किन शर्तों पे एफ की बहू बनेगी? जब ए का कोई बेटा हो और उससे शादी हुई हो किसकी, ए की। ठीक है भाई, ए एफ की बहू है तो ए को एफ की बहू कैसे बना सकते हो, जब भाई एफ का कोई बेटा हो और उससे शादी हुई हो किसकी, ए की। ठीक है, क्लियर है ना। फिर देखिए आगे क्या कह रहा है, जो सी का पिता है, जो जो किसके लिए होता है, सेकंड पर्सन के लिए। तो आपके प्रश्न में जो भी पहले आएगा वो हो जाएगा फर्स्ट, जो उसके बाद आएगा वो हो जाएगा सेकंड। ठीक है, तो अब जो के बाद जो कुछ भी कहानी लिखी होगी वो किसके लिए लिखी होगी, सेकंड पर्सन के लिए लिखी होगी। ठीक है, तो मतलब एफ के बारे में एक चीज और कह रहा है कि ये पिता है किसका, सी का। तो एफ क्या है, पिता है किसका, सी का। अब देखिए हो सकता है कि जिस लड़के की बात हो रही हो, मतलब ए के पति की बात हो रही है तो ए का पति हो सी, या तो हो सकता है कि इसका कोई भाई हो वो हो सी। आगे कह रहा है कि जिसका, जिसका, तो अब देखिए जब कई लोग हो जाते हैं, जब दो लोग से अधिक हो जाए, तीन लोग हो जाए, चार लोग हो जाए, पांच लोग हो जाए, तो उस केस में अगर जो या जिसका आता है तो वो होता है लास्ट पर्सन के लिए, मतलब इसके जस्ट पास में जो लोग होंगे या जो अल्फाबेट होगा ये उसके लिए यूज हो रहा होगा। जिसका कोई भाई या बहन नहीं है, तो जिसका मतलब किसका, सी का कोई भाई या बहन नहीं है। तो अब इस लाइन से क्लियर हो गया कि एफ के जिस लड़के की बात हो रही थी जिसकी शादी ए से हुई थी वो कौन है, वो सी है। क्लियर है। चलिए फिर आगे कह रहा है कि बी ई की बहन है। ठीक है, अब बी क्या है, बहन है। किसकी बहन है, ई की बहन है। ठीक है, तो देखिए अभी ना बी मिला हुआ है ना ई मिला हुआ है, थोड़ा सा रुक जाइए। फिर कह रहा है कि जो, फिर जो आ गया, तो देखिए अब इस लाइन में पहला पर्सन कौन था, बी था, सेकंड पर्सन कौन था, ई था। तो इसके बाद की जो कहानी होगी वो किसके लिए होगी, ई के बारे में होगी। जो ए का पुत्र है, मतलब ई क्या है, पुत्र है, किसका, ए का, तो ये हो गया क्या, पुत्र हो गया। किसका पुत्र हो गया, ए का हो गया। अब देखो बी क्या थी, बहन थी, तो बी क्या हो गई, बहन हो गई, किसकी, ई की, ठीक है। तो अगर ये इसकी बहन हो गई तो इन दोनों की क्या हो जाएगी, पुत्री भी हो जाएगी। फिर कह रहे हैं कि डी सी का ब्रदर इन लॉ है, डी क्या है, सी का ब्रदर इन लॉ है। तो मैंने बताया था कि ब्रदर इन लॉ क्या होता है, अगर कोई मेल है तो उसकी जिससे शादी हुई हुई है, मतलब उसकी वाइफ, उसका भाई उसके लिए क्या होता है, ब्रदर होता है। अगर कोई फीमेल है तो उसकी जिससे शादी हुई, मतलब उसका हस्बैंड, उसका जो भाई होगा वो उसके लिए क्या हो जाएगा, ब्रदर इन लॉ हो जाएगा, ठीक है। तो अगर डी सी का ब्रदर इन लॉ है तो सी की जिससे शादी हुई होगी उसका भाई कौन हो जाएगा, डी हो जाएगा, ठीक है। डी सी का ब्रदर इन लॉ है, ठीक है। अब ये हो गया इसका फिगर, क्लियर है। चलिए अब देखिए यहां पर एक चीज और कहते हैं, ए एफ की बहू है जो सी का पिता है, ठीक है। जो सी का पिता है तो इसका पिता कौन था, ठीक है। इसके लिए कह रहा था कि जो सी का क्या है, पिता है, ठीक है। चलो अब देखो सी के कितने बच्चे हैं, तो बताओ बच्चों सी के कितने बच्चे हैं, दो बच्चे हैं, ठीक है। चलो अब ये फिगर आप दिमाग में बैठा लीजिएगा, इसका इस पर आधारित दो तीन प्रश्न होंगे आगे, ठीक है। देखिए आगे क्या कह रहा है, इस फिगर को आप अपने कॉपी पर ड्रॉ कर लीजिएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, बी का एफ से क्या संबंध है, बी कौन है, बी कौन है, बी का एफ से क्या संबंध है, ठीक है। तो बी क्या थी, पोती थी ना, बी क्या थी, पोती थी, किसकी, एफ की, ठीक है। चलो आगे क्या कह रहा है, डी का ए से क्या संबंध है, तो बताओ डी का ए से क्या संबंध था, तो डी क्या था, भाई था, किसका, ए का, ठीक है। चलो डी क्या था, भाई था, किसका, ए का, क्लियर है ना। चलो अब देखिए संकेत पर कुछ क्वेश्चन आपके इस टाइप के भी आते हैं, इसको भी डिस्कस कर लेते हैं। एक लड़की की ओर संकेत करते हुए मनोज ने बताया, चलो ये मनोज है और मनोज एक लड़की की तरफ, एक गर्ल्स की तरफ क्या कर रहा है, ये लड़की हो गई, लड़की हो गई तो माइनस साइन से दिखा दीजिएगा, जी मतलब गर्ल, ठीक है। मनोज एक लड़की की तरफ इशारा करते हुए बताया कि वह मेरे दादा, किसके दादा, जो इतनी कहानी बता रही है मनोज, ठीक है, कि वह मेरे दादा, तो मतलब मनोज के पिताजी के कौन, पिताजी, वह मेरे दादा के एक पुत्र, एक पुत्र नहीं एकलौते पुत्र, वह मेरे दादा के एकलौते पुत्र, ठीक है, मतलब मनोज के कौन, पिताजी की क्या है, पुत्री है, वह मेरे दादा के एकलौते पुत्र की क्या है, पुत्री है। तो ये मतलब ये लड़की क्या हो जाएगी, मनोज की बहन हो जाएगी, ये लड़की मनोज की क्या हो जाएगी, बहन हो जाएगी, ठीक है। तो आपसे कह रहा है कि उस लड़की का मनोज से क्या संबंध है, तो भाई उस लड़की का मनोज से क्या संबंध है, सिस्टर का संबंध है। बिल्कुल इजी सा था, इसमें कोई भी डिफिकल्टी आप लोगों को नहीं हुई होगी, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं।
अगला कह रहा है कि एक महिला की तरफ संकेत करते हुए, ठीक है, क्या कह रहा है कि एक महिला की तरफ संकेत करते हुए, एक महिला हो गई, इस महिला की तरफ संकेत करते हुए, ये फीमेल लिख लेता हूं, एक महिला की तरफ संकेत करते हुए सुनीता ने कहा। अब सुनीता इस फीमेल के बारे में बता रही है, ठीक है, कि उसके पिता, किसके पिता, इस महिला के पिता के एकमात्र पुत्र। अब इस महिला के पिता का एकमात्र पुत्र कौन होगा, इसका भाई हो जाएगा, ठीक है। एकमात्र पुत्र की पत्नी, ठीक है, इसकी कौन, पत्नी, पत्नी मेरी सास है। अब जो इसकी पत्नी है वो किसकी सास है, सुनीता की सास है, क्योंकि इतनी कहानी तो सुनीता ही सुना रही है ना। देखिए प्रश्न क्या कह रहा है कि एक फीमेल की तरफ, एक महिला की तरफ, यहां पे महिला लिख लो ज्यादा दिक्कत हो, लेकिन लिखोगे तो ज्यादा टाइम लगेगा, इसलिए हमने एफ लिख दिया। एग्जाम में आपको एक एक सेकंड बचाना है, तो अगर महिला लिखोगे तो ज्यादा टाइम लगेगा ना। तो एक फीमेल की तरफ संकेत करते हुए सुनीता ने कहा कि इसके पिता के एकमात्र पुत्र, इसके पिता के एकमात्र पुत्र मतलब इसका भाई की पत्नी मेरी सास है। किसकी सास है, सुनीता की सास है। अब ये सुनीता की सास कब बनेगी, जब इन दोनों का कोई पुत्र हो और उससे शादी हुई हो, किसकी, सुनीता की। मैंने पुत्र ही की बात क्यों किया भाई, मैंने नाम से कैसे डिसाइड कर लिया कि सुनीता फीमेल है, मेल भी तो हो सकती है। तो यहां पे कह रहा है कि तो सुनीता के पति का, तो यहां से तो क्लियर हो जाएगा ना कि सुनीता क्या हो जाएगी, फीमेल हो जाएगी, ठीक है। तो आपसे कह रहा है कि सुनीता के पति का, सुनीता का पति यही है, उस महिला से क्या संबंध है, किस महिला से, इस महिला से, इसी महिला की बात कर रहे हैं ना। तो देखिए सुनीता का पति है, सुनीता के पति के पिता है, पिता की क्या है, बहन है। तो अगर ये सुनीता के, सुनीता के पति के पिता की बहन है तो ये इसकी क्या हो जाएगी, बुआ हो जाएगी। और जब ये इसकी बुआ हो जाएगी तो ये सुनीता का पति उसका क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, भतीजा हो जाएगा। तो आपका option number A is the right answer, ठीक है। तो देखिए कैसा भी प्रश्न दे एग्जाम में, आपको हर एक प्रश्न का प्रॉपर फैमिली ट्री बनाने के बाद ही आंसर देना है, उसमें आप कोई जल्दीबाजी बिल्कुल मत करिएगा। क्लियर है? चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। बिना फैमिली ट्री दिमाग में ऐसे प्रश्नों को आपको लग रहा होगा कि इजी है सर, ये तो मैं दिमाग में कैलकुलेट करके फटाफट रिलेशन बता दूंगा। तो आप ये गांठ बांध लीजिए कि अगर इस टाइप का प्रश्न आप एग्जाम में कल के आए और दिमाग में करोगे तो 60% तो सही हो सकता है, लेकिन 40% गलत होने के भी चांस रहते हैं। लेकिन अगर आप फैमिली ट्री एक बार बना दोगे तो इस प्रश्न में किससे किसी का भी रिलेशन पूछ ले, आपसे गलती बिल्कुल नहीं होगी, आपका 99% सही आंसर आएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं।
कह रहा है कि एक तरफ तस्वीर की तरफ संकेत करते हुए, चलिए क्या कह रहा है तस्वीर की तरफ संकेत करते हुए, मान लीजिए ये पिक है और इस पिक की तरफ संकेत करते हुए कौन कह रहा है, मनोज ने कहा कि वह मेरे दादा, मतलब मनोज के पिताजी के कौन, पिताजी, वह मेरे दादा के एकलौते पुत्र, मेरे दादा के एकलौते पुत्र का पुत्र है। अब मेरे दादा के एकलौते पुत्र का पुत्र है तो हो सकता है कि वो मनोज खुद हो और हो सकता है कि इसका जो भाई हो वो हो। भाई अगर यहां पे कह देता कि एकलौते पुत्र का एकलौता पुत्र है, एकलौता पुत्र है, तब तो वो मनोज खुद होता, लेकिन कह रहा है कि वह मेरे दादा के एकलौते पुत्र का पुत्र है, तो हो सकता है कि मनोज खुद हो या हो सकता है इसका कोई भाई हो। तो यहां से क्लियरिफिकेशन नहीं हो रहा है क्योंकि यहां पर एकलौता वर्ड जुड़ा नहीं है। अगर एकलौता वर्ड जुड़ जाता तो इस प्रश्न का आंसर हो जाता स्वयं, लेकिन एकलौता वर्ड नहीं जुड़ा है तो इस प्रश्न का आंसर होगा स्वयं या भाई। तो इस चीज का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए क्या कह रहा है कि एक तस्वीर की तरफ संकेत करते हुए, एक तस्वीर की तरफ संकेत करते हुए राजेश ने बताया, ठीक है, राजेश ने बता रहा है, किसकी तरफ संकेत कर रहा है, एक पिक की तरफ संकेत करते हुए राजेश ने बताया कि वह मेरे एकलौते पुत्र, ठीक है, इस पिक की तरफ संकेत करते हुए राजेश बता रहा है कि वह मेरे एकलौते पुत्र की माता। अब वह मेरे एकलौते पुत्र की माता कौन हो जाएगी, इसकी पत्नी हो जाएगी। वह मेरे एकलौते पुत्र की माता के पिता, के पिता की पत्नी है। कौन पत्नी है, जिस पिक की वो बात कर रहा है, ठीक है, एक पिक, एक तस्वीर की तरफ, जिस तस्वीर की वो बात कर रहा है वही तो होगी। एक तस्वीर की तरफ संकेत करते हुए राजेश ने कहा कि वह मेरे एकलौते पुत्र की माता के पिता की क्या है, पत्नी है। यही तो वो तस्वीर है। तो आपसे कह रहा है कि राजेश का उस तस्वीर वाली महिला से क्या संबंध है, मतलब राजेश उस तस्वीर वाली महिला का क्या है, ठीक है। तो देखो ये राजेश, ये राजेश की क्या है, पत्नी है, और ये इसकी क्या है, माता है। तो जब पत्नी की माता तो इसके लिए क्या हो जाएगी, मदर इन लॉ, और जब ये इसके लिए मदर इन लॉ है तो ये इसका क्या हो जाएगा, दामाद हो जाएगा, सन इन लॉ हो जाएगा। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा दामाद, क्योंकि आपका प्रश्न ये पूछ रहा है कि राजेश का उस महिला से क्या संबंध है, ठीक है। चलिए फिर देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है कि एक महिला की ओर संकेत करते हुए आलोक ने कहा। अब देखिए एक महिला है, एक फीमेल है, ठीक है, महिला माइनस कर लेते हैं। एक महिला की तरफ संकेत करते हुए आलोक ने कहा। अब क्या कह रहा है इस महिला के बारे में कि उसके पिता, इस महिला के पिता, उसके पिता के एकमात्र पुत्र। अब इसके पिता का एकमात्र पुत्र कौन होगा, इसका भाई हो जाएगा। उसके पिता के एकमात्र पुत्र की पत्नी, अब इसकी कौन, पत्नी, क्या है? मेरी सास है। किसकी सास है? आलोक की सास है। अब ये इसकी क्या है? ये इसकी पत्नी जो है वो आलोक की सास है। तो कहने का मतलब यह है कि इन दोनों की कोई बेटी है, उससे शादी हुई होगी किसकी? आलोक की। अब मैं बेटी की बात ही क्यों कह रहा हूं? क्योंकि आलोक की पत्नी का पूछ रहा है, ठीक है। तो आपका प्रश्न कह रहा है कि आलोक की पत्नी का तस्वीर वाली महिला से क्या संबंध है? तो भाई ये इसके पिताजी हैं, पिताजी की बहन है, तो ये इसकी बुआ हो जाएगी, और जब ये इसकी बुआ हो जाएगी तो ये इसकी क्या हो जाएगी? भतीजी हो जाएगी। Option number three is the right answer. कहीं कहीं यहाँ पर नींस भी लिख देता है, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा। N I E C E ये आपका इंग्लिश वर्ड है और इसी का प्रोनाउंसिएशन कहीं कहीं ऑप्शन में लिख देगा। तो आप, मैंने बताया था आपको जब मैं जनरेशन टेबल बताया था तो उसमें इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में मैंने बताया हुआ है। तो वहां पर मैंने ये चीज कहा है कि आपको हर एक रिलेशन का इंग्लिश वर्ड भी पूरी तरीके से याद होना चाहिए, उसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो कर लेंगे ना इस टाइप का प्रश्न, हो जाएगा। चलिए, तो चलिए Blood Relation के इस पार्ट में केवल इतना ही। इसके बाद आपका एक फाइनल बचा हुआ है जिसको कहते हैं कोडिंग Blood Relation, ठीक है, जो आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और आजकल जितने भी ऑनलाइन एग्जाम हो रहे हैं, कोडिंग Blood Relation सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण और सबसे ज्यादा मायने रखता है, ठीक है। तो वो हम लास्ट क्लास में उस पर डिस्कस करेंगे और इस पर हम ढेर सारे क्वेश्चन लेकर आने वाले हैं, ठीक है। तो लास्ट पार्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे कोडिंग Blood Relation, ठीक है। इसको, इस पर आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस और करिएगा। जो तरीका मैंने बताया, आप इससे पहले जो भी मेथड फॉलो करते हुए आ रहे थे, आप थोड़ी देर के लिए उस मेथड को भूल जाइए, ठीक है, और जो तरीका मैंने बताया है उसको फॉलो करने की कोशिश करिएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में, तब तक आप सभी लोग अपना ख्याल रखें और पढ़ाई को बिल्कुल जारी रखें। चलिए, thank you.